हाँ भाई, अब क्या है हमारे पास? एक्सेलरेशन ऑफ़ पार्टिकल पूछा गया है और velocity as a function of x दिया हुआ है। देखिए, ऐसे सवालों को करने के लिए ना मैं सबसे बढ़िया मुझे लगता है कि इसके बीच का स्क्वायर कर दिया जाए। तो हो जाएगा 180 माइनस सोलह एक्स। इसको डिफ्रेंशिएट करो तो एक्स के रिस्पेक्ट में हमें मिलेगा two v d v by d x equals to minus सोलह। टू हटा दीजिए, यहाँ पे आ जाएगा कितना? माइनस एट। और यही चीज़ एक्सेलरेशन होती है माइनस एट तो आंसर आंसर होगा आपका बी, है ना? तो बड़ा सिंपल सा सवाल था।